गाजर ना सिर्फ स्वाद में अच्छी होती है बलकि इसमें आपको तुन दुरूस्त रखने के लिए बहुत सोरखास गुर्ण होते हैं यह आपको स्वस्त रखने के साथ साथ आपकी आँखों की रोशनी को बढ़ाती है इस मौसम में हमें विटामिन वाई यूटिशन से भरपूर कई चीज़ें खाने को मिलती हैं और गाजर भी इन ही में से एक है गाजर में विटामिन ने भरपूर मात्रा में पाया जाता है गाजर में बीटा के एरोटीन भी पाया जाता है गाजर सर्दी जो काम से लड़ने में मदद करती है साथ ही यह सर्दियों में आम संक्रमन से बचने में सहायक है लाल और मीठी गाजर को देखर हमें इसके हलवे की याद आ जाती है और आये भी क्यों ना इससे बनने वाला हलवा लगता ही लाजवाब है गाजर में मिनरल, विटामिन और विटामिन ए पाया जाता है इसलिए इसे त्वचा और आखों के लिए अच्छा माना जाता है गाजर का प्रयोग आप सूप बनाने, सबजियों, हल्वां और सलाद के रूप में भी कर सकते हैं गाजर के जूस को अपनी नियमेता हार का हिस्सा बनाने के आंकी यह स्वादिष्ट होने के साथ हुग गुणकारी है तो आए इस आगे की स्लाइड्स पर जानते हैं गाजर के स्वास्तवर्धक लाब के बारे में गाजर शरीर से गंदे पदार्थाय को बाहर निकालने में मदद करती है साथ ही साथ अलसर जैसी हतरनाक बीमारी में भी गाजर लाबकारी है कमजोरी से अगर आपको चक कर आते हों तो गाजर खाना आपके लिए संजीवनी बूटी से कम नहीं गाजर को आँखों के लिए बहुत अधिक फायद मन्द माना जाता है क्योंकि यह विटामिन A का सबसे अच्छा स्त्रोत है लेकिन गाजर सिर्फ आँखों के लिए ही लाबदाया नहीं है बल्कि इसके अलाबा गाजर का नयमित इस्तिमाल आपके बालों और तुचा के लिए भी बहुत लाबकारी है गाजर में विटामिन A, विटामिन B, C, कैल्शियम और पैक्टीन फाइबर होता है जो कॉलेस्ट्रोल का लेवल बढ़ने नहीं देता अगर आपको सर्दी वजुकाम रहता है तो गाजर का जूस लेने से नहीं जुकाम नहीं होगा गाजर का जूस बड़ी को इम्म्यूनेटी बढ़ने का काम करता है और इससे आप जमस्व इंफिक्शन मल गैर होने से बच्चे रहते हैं गाजर का जूस त्वचा को साफव चमकदार बनाता है साथ ही रोजाना गाजर के प्रेश जूस पीने से एकने की प्रॉबलम दूर